Audio Jungle.
इस PDF का पासवर्ड इस वीडियो के अंत में दिया गया है तथा ये डिस्क्रिप्शन में दिए गए telegram group और WhatsApp Channel में मिलेंगी, जिसे आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके ज्वाइन कर सकते हैं।
भारतीय अपवाह तंत्र, ड्रेनेज सिस्टम ऑफ इंडिया को विस्तृत रूप में समझने के लिए हमें नदियों, उनके प्रवाह, जलग्रहण क्षेत्र और जल विभाजन के बारे में जानना आवश्यक है। भारत की भौगोलिक विविधता के कारण यहाँ नदियों का वितरण और उनका स्वरूप भी विविध होता है। यहाँ विस्तार से भारतीय अपवाह तंत्र का विवरण दिया गया है। एक, भारत के अपवाह तंत्र का वर्गीकरण। भारतीय नदियों को प्रमुख रूप से दो भागों में बांटा जाता है। एक, हिमालयी नदी प्रणाली, हिमालयन रिवर्स, उद्गम हिमालय से। विशेषताएं, ये नदियां वर्ष भर जल प्रवाह बनाए रखती हैं क्योंकि इन्हें हिमालय के ग्लेशियरों से जल मिलता रहता है। मुख्य नदियां गंगा, यमुना, सिंधु, ब्रह्मपुत्र। उपजाऊ मैदान, इन नदियों द्वारा लाए गए अवसादों से उत्तर भारत का विशाल मैदान उपजाऊ बनता है, जिसे गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान कहा जाता है। दो, प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली, पेनिनसुलर रिवर्स, उद्गम प्रायद्वीपीय भारत के पठारों और पर्वतों से। विशेषताएं, ये नदियां मौसमी होती हैं, जिनका प्रवाह मानसून पर निर्भर करता है। मुख्य नदियां गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा, तापी, महानदी, कावेरी। प्रवाह की दिशा, अधिकांश नदियां पूर्व की ओर बहकर बंगाल की खाड़ी में मिलती हैं, जबकि नर्मदा और तापी पश्चिम की ओर बहकर अरब सागर में गिरती हैं। दो, हिमालयी नदी प्रणाली। एक, गंगा नदी प्रणाली, उद्गम गंगा नदी गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है और कई सहायक नदियों को मिलाते हुए बंगाल की खाड़ी में मिलती है। मुख्य सहायक नदियां यमुना, घाघरा, गंडक, कोसी, रामगंगा। महत्व, गंगा नदी भारत की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है और यह कृषि, पेयजल और सिंचाई के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके किनारे बसे कई शहर जैसे वाराणसी, कानपुर, पटना आदि धार्मिक और ऐतिहासिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण हैं। दो, सिंधु नदी प्रणाली, उद्गम तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से। प्रवाह, यह नदी भारत के जम्मू कश्मीर, पंजाब और हरियाणा से होकर पाकिस्तान में बहती है। मुख्य सहायक नदियां झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज। महत्व, यह प्रणाली भारत और पाकिस्तान के बीच जल वितरण के लिए महत्वपूर्ण है, जिसके लिए 1960 में सिंधु जल संधि की स्थापना की गई थी। तीन, ब्रह्मपुत्र नदी प्रणाली, उद्गम तिब्बत में संगपो के नाम से। प्रवाह, यह अरुणाचल प्रदेश, असम और बांग्लादेश से होकर बहती है और बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। मुख्य सहायक नदियां दिबांग, लोहित, तीस्ता। विशेषता, ब्रह्मपुत्र नदी भारत की एकमात्र ऐसी प्रमुख नदी है जिसका प्रवाह विपरीत दिशा, पूर्व से पश्चिम में है। तीन, प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली। एक, गोदावरी नदी प्रणाली, उद्गम महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर से। प्रवाह, गोदावरी नदी दक्षिण पूर्व की ओर बहती है और बंगाल की खाड़ी में मिलती है। मुख्य सहायक नदियां प्रवरा, इंद्रावती, मंजीरा, पेनगंगा। महत्व, यह भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है और दक्षिण भारत के कई हिस्सों में सिंचाई और पेयजल का प्रमुख स्रोत है। दो, कृष्णा नदी प्रणाली, उद्गम महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से। प्रवाह, यह नदी भी दक्षिण पूर्व दिशा में बहती है और बंगाल की खाड़ी में मिलती है। मुख्य सहायक नदियां भीमा, तुंगभद्रा, कोयना। महत्व, कृष्णा नदी दक्षिण भारत के आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक राज्यों के लिए प्रमुख जल स्रोत है। तीन, नर्मदा और तापी नदी प्रणाली, प्रवाह, ये नदियां पश्चिम की ओर बहकर अरब सागर में मिलती हैं, जो अन्य भारतीय नदियों से विपरीत दिशा है। महत्व, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश और गुजरात के बड़े हिस्सों को जल आपूर्ति करती है। इसके अलावा तापी नदी महाराष्ट्र और गुजरात के क्षेत्रों में सिंचाई का प्रमुख स्रोत है।
चार, कावेरी नदी प्रणाली, उद्गम कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से। प्रवाह यह दक्षिण पूर्व दिशा में बहकर बंगाल की खाड़ी में मिलती है। मुख्य सहायक नदियां हेमावती, भवानी। महत्व कावेरी नदी तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच जल विवाद का प्रमुख कारण रही है और यह दोनों राज्यों के कृषि और सिंचाई के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है। चार, भारत की अपवाह प्रणाली की विशेषताएं। एक, वर्षा पर निर्भरता। प्रायद्वीपीय नदियां मानसून पर अत्यधिक निर्भर होती हैं और ज्यादातर नदियां मौसमी होती हैं। हिमालयी नदियां ग्लेशियरों से निकलती हैं, इसलिए इनमें वर्ष भर जल प्रवाह बना रहता है। दो, गहरी और चौड़ी घाटियां। हिमालयी नदियां गहरी और चौड़ी घाटियां बनाती हैं, जिनमें गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान प्रमुख है। प्रायद्वीपीय नदियां ज्यादातर संकीर्ण घाटियां और पठार क्षेत्रों में बहती हैं। तीन, जल प्रदूषण और संकट। बढ़ती जनसंख्या, औद्योगिकीकरण और कृषि कारणों से नदियों में प्रदूषण तेजी से बढ़ा है। खासकर गंगा और यमुना जैसी नदियां गंभीर प्रदूषण की शिकार हो चुकी हैं। जल संकट भी कई हिस्सों में उभरती समस्या बन चुकी है, जहां नदियों का जल स्तर तेजी से गिर रहा है। चार, बांध और जल विद्युत परियोजनाएं। भारत की नदियों पर कई बांध और जल विद्युत परियोजनाएं बनी हैं, जैसे भाखड़ा नांगल, टिहरी, सरदार सरोवर आदि। इन परियोजनाओं का उद्देश्य जल संरक्षण, सिंचाई और बिजली उत्पादन है। पाँच, नदी जोड़ परियोजना। भारत में विभिन्न नदियों को जोड़ने की योजना बनाई गई है ताकि जल संकट वाले क्षेत्रों में पानी की आपूर्ति हो सके। यह योजना अभी प्रारंभिक अवस्था में है और इसके सफल क्रियान्वयन के लिए कई चुनौतियां हैं।